नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel next study point में। ये है क्लास है टेस्ट नंबर फोर्थ, ठीक है। test series जो चल रही है अपने उसकी ये फोर्थ पार्ट है, ठीक है। और इससे पहले जिसने एक और दो और तीन वीडियो नहीं देखे, इससे पहले क्लासें नहीं देखी है जिसने, वो पहले उन क्लासों को भी अटेंड करिएगा, ठीक है दोस्तों। स्वागत है आपके इस क्लास में। चलते आज के पहले क्वेश्चन पर। पैराडाइज लास्ट के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number A Sophocles, option B Dante, option C Homer और ऑप्शन डी है मिल्टन। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। पैराडाइज लास्ट के लेखक कौन है दोस्तों? मिल्टन। मिल्टन इसका राइट आंसर है, ठीक है। पैराडाइज जो लास्ट है वो सत्रहवीं शताब्दी की महान, ठीक है दोस्तों, कब की है ये? सत्रहवीं शताब्दी की है, ठीक है। महान आंग्ल कवि जॉन मिल्टन का के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है दोस्तों। इनका जो नाम है जॉन मिल्टन, ये ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है। मिल्टन जो है जॉन मिल्टन के द्वारा लिखी गई थी पैराडाइज लास्ट पुस्तक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। साथ ही साथ हम जो क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट है वो भी बताऊंगा दोस्तों, तो आप पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबा देना, ठीक है। श्वेत फास्फोरस रखा जाता है, ठीक है। ऑप्शन ए क्या है दोस्तों इसका? पानी। बी जो है अमोनिया, इसका ऑप्शन सी है एल्कोहल और ऑप्शन डी है इसका केरोसिन। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? यदि आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वरना हम बता ही देंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पानी। पानी इसका राइट आंसर है, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए यानी कि पानी इसका राइट आंसर है। श्वेत फास्फोरस को पानी में क्यों रखा जाता है, ये बात भी देख लीजिए दोस्तों। तो जो सफ़ेद फास्फोरस यानी कि श्वेत फास्फोरस जो है जहरीला होता है, ठीक है दोस्तों। ये जो है सफ़ेद फास्फोरस ये एक जहरीला पदार्थ है, हवा के संपर्क में आते ही ये जलने लगता है, इसलिए इसे पानी के अंदर रखा जाता है ताकि हवा के संपर्क से इसको दूर रखा जाता है, ठीक है दोस्तों। इसलिए श्वेत फास्फोरस को पानी के अंदर रखा जाता है। फैक्ट भी बताऊंगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। साबुन को जल में घुलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, पृष्ठ तनाव घट जाता है, ऑप्शन सी समाप्त हो जाता है और ऑप्शन डी है अप्रभावित रहता है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? साबुन को जल में घुलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि घट जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साबुन को जल में घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव घट जाता है और इसी के कारण जो जल में झाग उत्पन्न होते हैं वो इसी के कारण होता है, क्योंकि जो पृष्ठ तनाव है वो घट जाता है और झाग उत्पन्न होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पॉलीविनाइल क्लोराइड यानी कि पीवीसी का उपयोग होता है? ऑप्शन ए सीट कवर बनाने में, ऑप्शन बी चादर बनाने में, ऑप्शन सी बरसाती बनाने में और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी का उपयोग कहाँ होता है? सीट बनाने में, यानी कि सीट के जो कवर रहते हैं, गाड़ी के सीट के कवर या अदर कवर जितने भी रहते हैं, चादर बनाने में, ठीक है, और ऑप्शन सी यानी कि बरसाती बनाने में, इन तीनों में इसका पीवीसी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और अधिकतर एग्जामों में पीवीसी का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है। पीवीसी एक बहुलक होता है दोस्तों, ये होता है थर्मोप्लास्टिक का, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक जो रहता है उसका बहुलक है पॉली पॉलीविनाइल क्लोराइड जो पीवीसी है, ये थर्मोप्लास्टिक का बहुलक है और इसका उपयोग प्लास्टिक पदार्थों के निर्माण में होता है, ठीक है। जितने भी प्लास्टिक पदार्थों के रहते हैं उन पदार्थों के निर्माण में पीवीसी का उपयोग किया जाता है, जैसे सीट कवर बनाने में, चादर बनाने में, बरसाती बनाने में आदि जितने भी है ये, ठीक है, इन सभी में कई का उपयोग किया जाता है? पीवीसी यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है अपना क्वेश्चन नंबर फाइव, वात्या भट्टी में किसके आयरन ऑक्साइड उपचयित होते हैं, ठीक है। Option A silica, option B carbon, option C चूना और ऑप्शन डी है कार्बन मोनोऑक्साइड। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी कि वात्या भट्टी में कार्बन मोनोऑक्साइड आयरन ऑक्साइड उपचयित होता है, ठीक है। इस भट्टी में उपचयन ईंधन में जो कार्बन और इसके जलने से जो उत्पन्न होता है वही कार्बन मोनोऑक्साइड द्वारा होता है, ठीक है। क्या होता है? अपचयन, अपचयन विधि चलती है, ठीक है। वात्या भट्टी में कौन सी विधि चलती है? अपचयन ईंधन। तो अपचयन ईंधन के कार्बन और उसके जलने से जो उत्पन्न होता है वही कार्बन मोनोऑक्साइड द्वारा होता है, ठीक है। वात्या भट्टी के बारे में ये है। और इसमें क्या होता है दोस्तों, वात्या भट्टी में हम बचपन से मतलब लगभग फिफ्थ से ही वात्या भट्टी और एट्थ में इनमें भी पढ़ाई होगा। इसमें क्या आयरन ऑक्साइड के लोहे से उपचयित करने का कार्य जो कार्बन मोनोऑक्साइड रहता है उसी के द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसलिए कार्बन मोनोऑक्साइड का भी अपचयित के रूप में उपयोग होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है वात्या भट्टी के बारे में इतना है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वात्या क्वेश्चन नंबर सिक्स, अंडे देने वाले स्तनधारी है, ठीक है, जो ऑप्शन में उसके हिसाब से, ठीक है, duck billed platypus, option B kangaroo, option C opossum और ऑप्शन डी है ऑल्टर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों?
जो अंडे देने वाला स्तनधारी है वो है डक बिल्ड प्लेटिप्स। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डक बिल्ड प्लेटिप्स इसका राइट आंसर है। ठीक है, ये एक अर्धजली स्तनधारी होता है। ठीक है, डक बिल्ड जो प्लेटिप्स होता है अर्ध जली स्तनधारी होता है, जो कहाँ पाया जाता है दोस्तों? अधिकतर जो डक बिल्डर रहते हैं ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पाए जाते हैं। इसका जो ये बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है, डक बिल्ड अधिकतर कहाँ पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पाए जाते हैं। ठीक है, अपने इधर बहुत कम मात्रा में रहते हैं, लेकिन डक बिल्ड जो रहते हैं वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में पाए जाते हैं। ये अकेला एक ऐसा स्तनधारी जंतु है जो अंडे देता है। ठीक है, एक अकेला ऐसा स्तनधारी जंतु है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये, यहाँ से वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि ये एक अकेला कौन डक बिल्ड प्लेटिप्स स्तनधारी जंतु है जो अंडे देता है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है। अगला जो क्वेश्चन है आगे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहने वाला है दोस्तों। डीएनए संरचना का मॉडल किसने दिया था? Option A Priestley, option B Hargobind Khorana, option C Morgan और ऑप्शन डी है इसका वाटसन एवं क्रिक। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी यानी कि वाटसन एवं क्रिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वाटसन एवं क्रिक द्वारा ये डीएनए की संरचना का मॉडल दिया गया था। ठीक है दोस्तों, सन उन्नीस सौ तिरपन की घटना है ये। ठीक है, सन उन्नीस सौ तिरपन में क्या होता? उन्नीस सौ तिरपन में जो वैज्ञानिक है उनका पत्रिका नेचर में छपे एक लेख में जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने पहली बार डीएनए यानी कि द्विकुंडलाकार संरचना का मॉडल प्रस्तुत किया था। ठीक है, ऐसे ही मॉडल प्रस्तुत नहीं होते हैं ये दोस्तों, हर कोई कुछ भी नहीं कर सकता है। ठीक है, जब ये मॉडल बनाया जाता है तो इस मॉडल को कैसे प्रस्तुत किया गया था? उन्नीस सौ तिरपन में प्रसिद्ध विज्ञान की पत्रिका थी एक, ठीक है, नेचर। नेचर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है दोस्तों, इसलिए मैं बता रहा हूँ। ठीक है, डीएनए संरचना का जो मॉडल प्रस्तुत किया गया वो पत्रिका कौन सी थी? तो वो पत्रिका एक नेचर थी। उसमें छपे हुए लेख में जेम्स वाटसन जो है अपना जो वाटसन और क्रिक, ठीक है, तो जेम्स वाटसन एवं क्रिक ने पहली बार डीएनए को द्विकुंडलाकार यानी कि डबल हेलिक्स बोला जाता है। ठीक है, बहुत सी जगह आपने पढ़ा होगा डबल हेलिक्स, उस संरचना का मॉडल प्रस्तुत किया था। ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों, उन्नीस सौ तिरपन में प्रस्तुत हुआ था और नेचर वो पत्रिका थी। ठीक है, कौन सी पत्रिका थी? नेचर। ये ध्यान रखना दोस्तों, नेचर इसका जो है ये फैक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि एग्जामों में पूछा हुआ क्वेश्चन है और हर कोई ऐसे नहीं मिलता है। डायनामाइट बनाने में किस द्रव का प्रयोग किया जाता है? Option A nitroglycerine, option B oleic अम्ल, ऑप्शन सी लैक्टिक अम्ल और ऑप्शन डी मेलोइक अम्ल। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नाइट्रोग्लिसरीन इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए यानी कि इसका राइट आंसर है। डायनामाइट बनाने में किस द्रव का प्रयोग किया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, डायनामाइट क्या है दोस्तों? डायनामाइट एक विस्फोटक, एक विस्फोटक है। ठीक है, डायनामाइट क्या है? एक विस्फोटक है। इसके निर्माण में क्या होता है, tri nine tri T N T, T N T इसका निर्माण में बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोग रहता है। टी एन टी क्या है दोस्तों, ट्राई नाइन ट्रोग्लिसरीन, ठीक है, ट्राई नाइन ट्रोग्लिसरीन टी एन टी का उपयोग किया जाता है। और डायनामाइट की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? इसकी खोज अट्ठारह सौ तिरपन तिरसठ में हुई थी, ठीक है दोस्तों। इसकी खोज कब हुई थी? डायनामाइट की खोज अट्ठारह सौ तिरसठ में हुई थी, वन एट सिक्स थ्री। और किसने की थी दोस्तों इसकी खोज? तो इसकी खोज की थी अट्ठारह सौ तिरसठ में अल्फ्रेड नोबल द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? अल्फ्रेड नोबल द्वारा, जो अभी नोबल पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है, वही अल्फ्रेड नोबल, उन्हीं की याद में, अल्फ्रेड नोबल की याद में ही जिन्होंने डायनामाइट की खोज की थी अठारह सौ तिरसठ में, उन्हीं की याद में अल्फ जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं वो उन्हीं की याद में दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो इतना इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, नाइट्रोग्लिसरीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, अशोक के चौदह शिलालेखों में सबसे लंबा कौन सा है, ठीक है। ऑप्शन ए प्रथम शिलालेख, ऑप्शन बी बारहवां शिलालेख, ऑप्शन सी सातवां शिलालेख और ऑप्शन डी इसका है चौथा शिलालेख, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है, अशोक के जो चौदह शिलालेख है उनमें से सबसे लंबा जो है वो है सातवां शिलालेख, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है सातवां, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अशोक के जितने शिलालेख है, ठीक है, कितने शिलालेख है? चौदह शिलालेख, उनमें से जो सातवां शिलालेख है वो सबसे बड़ा शिलालेख है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर है, ठीक है। Option A Lothal, B Harappa, C Banawali और ऑप्शन डी है इसका रोपड़। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर कौन सा है, ठीक है, तो सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर जो है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए यानी कि लोथल, लोथल इसका राइट आंसर है। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर लोथल था, ठीक है, कौन सा था? लोथल था। लोथल कहाँ पड़ता है दोस्तों? लोथल जो है अभी फिलहाल में गुजरात में पड़ता है, ठीक है, गुजरात के अहमदाबाद में, गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नामक नदी के किनारे स्थित है लोथल, ठीक है, गुजरात के अहमदाबाद के भोगवा जिले में, अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के किनारे लोथल पड़ता है, ठीक है। और लोथल क्या है? एक बंदरगाह है, ठीक है, यहाँ पर एक बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। इस स्थल की खोज किसने की थी दोस्तों? लोथल की खोज की थी एस आर राव, ठीक है, एस आर राव इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोथल की खोज खोज किसने की थी? ये क्वेश्चन पूछे हुए दोस्तों इसलिए मैं बता रहा हूँ, एस आर राव, ठीक है, एस आर राव द्वारा इसकी खोज की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बन रहा है इस क्लास का, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, ठीक है। ए बुद्ध चरित, बी अभिधम्म पिटक, सी विनय पिटक और डी जो है सूत्र पिटक, ठीक है। इतिहास से जो जिस टाइप से अब क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं दोस्तों, अधिकतर एग्जाम में अब इतिहास से क्वेश्चन पूछने बंद कर दिए गए हैं, लेकिन जो पूछे जा रहे हैं किस टाइप से पूछे जा रहे हैं वो उसी टाइप से मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ। बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी कि सूत्र पिटक। सूत्र पिटक इसका राइट आंसर हो जाएगा। बुद्ध के उपदेशों का जो संग्रह मिलता है वो मिलता है सूत्र पिटक में, ठीक है। सूत्र पिटक में बौद्ध धर्म के उपदेश संग्रहित है, ठीक है। काय में? सूत्र पिटक में बौद्ध धर्म के उपदेश संग्रहित है। नेक्स्ट जो अपना बन रहा है, इसमें दीर्घ निकाय में विनय पिटक में भिक्षु और भिक्षुणियों के संग एवं दैनिक संबंध, अभिधम्म पिटक में बौद्ध दार्शनिक सिद्धांतों का वर्णन। ठीक है दोस्तों, साथ साथ ये भी देख लेते हैं हम अभिधम अभिधम्म पिटक में क्या होता है। तो अभिधम्म पिटक में क्या क्या बताया गया है दोस्तों, जो सूत्र पिटक है इसमें बुद्ध के उपदेशों का संग्रह मिलता है, और अभिधम्म पिटक में क्या होता है, इसमें जो बौद्ध के दार्शनिक सिद्धांत है उनका वर्णन मिलता है, ठीक है। बौद्ध के जो दार्शनिक सिद्धांत है उनका वर्णन मिलता है। और विनय पिटक, विनय पिटक के बारे में भी बताता हूँ दोस्तों। जो विनय पिटक है इसमें क्या होता है, विनय पिटक में जो भिक्षु और भिक्षुणियाँ थी, ठीक है, बौद्ध धर्म में जो भिक्षु और भिक्षुणियाँ थी उनके संग एवं दैनिक जीवन से संबंधित आचार विचार और उनके जो नियम अनुशासन थे उनका संग्रह विनय पिटक में मिलता है। और अभिधम्म में क्या मिलता है, बौद्ध दार्शनिक सिद्धांतों का वर्णन, और सूत्र पिटक में मिलता है बुद्ध के उपदेशों का। इनके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तीनों को एक साथ बता दिया मैंने। नेक्स्ट जो बन रहा है अपना क्वेश्चन, लिंगराज मंदिर का निर्माण किसने, किसके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। गंगवंश, बी नरसिम्हा देव द्वारा, और सी चंदेलो द्वारा, और डी केसरी वंश द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो लिंगराज मंदिर है उसका निर्माण करवाया गया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि केसरी वंश, ठीक है। ययाति केसरी, ठीक है, ययाति केसरी कहा जाता है। भुवनेश्वर यानी कि उड़ीसा में, उड़ीसा के भुवनेश्वर, उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर में स्थित है लिंगराज मंदिर, ठीक है। लिंगराज का जब भी नाम आता है भुवनेश्वर ही याद आता है, ठीक है। और भुवनेश्वर कहाँ पड़ता है, उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है, उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर में लिंगराज मंदिर का निर्माण केसरी वंश के राजा, ठीक है, केसरी वंश के राजा ययाति केसरी द्वारा करवाया गया था, ठीक है। यह पूर्ण विकसित आर्य नागर शैली द्वारा है, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो लिंगराज मंदिर है कि ये किस शैली के अंतर्गत आता है, तो इसका ध्यान रखना दोस्तों, ये नागर शैली के अंतर्गत आता है, ठीक है। किसके, किस शैली के द्वारा, किस शैली के अंतर्गत आता है, नागर शैली। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर कहीं नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो मैं साथ ही साथ इसका फैक्ट भी बता रहा हूँ, तो आपको एक कॉपी में नोट करना हो तो नोट भी कर सकते हो। ये नागर शैली के अंतर्गत आता है, ठीक है। जो लिंगराज मंदिर है ये किस शैली के अंतर्गत आता है, नागर शैली के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, शिवाजी के गुरु कौन थे? ठीक है, ऑप्शन ए दादा कोंडदेव, रामदास, सी हरिकिशन, हरकिशन और डी है ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, यानी कि ए और बी दोनों। ऑप्शन ए और ऑप्शन बी यानी कि दादा कोंडदेव के साथ दा, दादा कोंडदेव प्लस रामदास, ये दोनों शिवाजी के गुरु थे। ठीक है, शिवाजी के जो आरंभ में गुरु थे वो थे दादा कोंडदेव। ठीक है, दादा कोंडदेव यानी कि इनके दादाजी ही, शिवाजी के दादाजी दादा कोंडदेव। ठीक है, और शिवाजी के जो आध्यात्मिक और धार्मिक गुरु थे, ठीक है, वो थे रामदास। ठीक है, जो आध्यात्मिक और धार्मिक गुरु कौन थे? गुरु रामदास। और जो दादाजी थे वो इनके दादा कोंडदेव, वो इनके शुरू से आरंभिक से ही गुरु रहे थे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है, मानचित्र पर समुद्र तल के समान ऊंचाई वाले स्थानों को जोड़ने वाले के लिए खींची गई रेखाओं को कहते हैं। ऑप्शन ए समदाब रेखा है, ऑप्शन बी देशांतर रेखा है, सी अक्षांश रेखा है और डी समोच्च रेखा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि समोच्च रेखा है। ठीक है, समोच्च रेखा जो है ऑप्शन नंबर डी, मानचित्र पर समुद्र तल के समान ऊंचाई वाले स्थानों को जोड़ने के लिए जो खींची गई रेखा है उसे समोच्च रेखा कहलाती है। ठीक है, और जो एक समदाब भी रेखाएं होती है, ठीक है, समदाब वाली रेखाओं को भी मैं बता देता हूँ साथ साथ, जो समान वायुदाब, क्योंकि समदाब से ही पता चल रहा है, समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाकर जो खींची जाती है उन्हें बोला जाता है समदाब, यानी कि आइसोबार। ठीक है, इसका ध्यान रखना, इसका बोला जाता है आइसोबार। इंग्लिश वर्ड भी पूछे जाते हैं और इंग्लिश वर्ड ही पूछे जाते हैं। ठीक है, और समोच्च रेखा को बोला जाता है आइसो आइसोप्स, ठीक है, आइसोप्स बोला जाता है, पी एस ई आइसोप्स। ठीक है, आइसोप्स बोला जाता है समोच्च रेखा को और समदाब रेखा को बोला जाता है आइसोबार। इन क्वेश्चनों के बारे में ध्यान रखना। ठीक है, एक बार और रिपीट करता हूं मैं, मानचित्र पर समुद्र तल के समान ऊंचाई वाले स्थानों को जोड़ने पर जो खींची गई है, ठीक है, उन रेखाओं को समोच्च रेखाएं बोला जाता है। लेकिन जो समान वायु दाब वाले स्थानों को जोड़ती है उसे बोला जाता है समदाब रेखा है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि होती है दस घंटे की, एक दिन की अवधि। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन बी बारह घंटे की, ऑप्शन सी चौदह घंटे की और ऑप्शन डी सोलह घंटे की। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए नहीं है इसका, ऑप्शन बी है। ठीक है दोस्तों, विषुवत रेखा पर जो रात और दिन होते हैं उसमें जो ये इसका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? बी हो जाएगा, यानी कि बारह घंटे इसका राइट आंसर हो जाएगा। हो जाता है दोस्तों, ऊपर नीचे मिस्टेक हो गई होगी। विषुवत रेखा पर एक दिन की जो अवधि होती है वो होती है बारह घंटे की, क्योंकि जो दोस्तों विषुवत रेखा पर पूरे वर्ष रात और दिन यानी कि डे और नाइट इक्वल होते हैं। क्या होता है? बराबर ही होते हैं, इसलिए बारह घंटे का दिन होता है और बारह घंटे की रात होती है, ठीक है। क्योंकि ये जो है ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो सूर्य है भूमध्य रेखा पर वर्ष भर लंबवत चमकता है, इसलिए विषुवत रेखा पर दिन की अवधि भी बारह घंटे की होती है और रात की अवधि की भी बारह घंटे की होती है, ठीक है। इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, यानी कि बारह घंटे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, महासागरीय लवणता में सर्वाधिक योगदान किसका है? Option A sodium chloride, option B magnesium chloride, option C potassium sulphate और ऑप्शन डी है कैल्शियम कार्बोनेट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, सोडियम क्लोराइड इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि महासागरीय लवणता में सर्वाधिक योगदान किसका रहा, रहा है? सोडियम क्लोराइड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अपना अश्व अक्षांश, ठीक है, अश्व अक्षांश का संबंध है, यानी कि अश्व अक्षांश एक रेखा है जिसे अश्व अक्षांश नाम दिया गया है। तो अश्व अक्षांश रेखा है ऑप्शन नंबर ए जीरो डिग्री से पाँच डिग्री उत्तरी तथा दक्षिण अक्षांश, ऑप्शन बी है इसका तीस डिग्री से चालीस डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश, ऑप्शन सी है चालीस डिग्री से छः डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश, ठीक है, और डी जो है ध्रुवीय वृत्त से, ठीक है। तो अश्व अक्षांश का जो संबंध है, ठीक है, अश्व अक्षांश का संबंध किससे है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीस से चालीस डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बन रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा बांध दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत बनाया गया है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त तो सभी, ये जितने भी बांध है ऑप्शन नंबर ए यानी कि तिलैया, बी कोनार, सी मेथन और पंचेत, ये तीनों चारों बांध जो है, चार बांध है, इन चारों बांध किस घाटी के अंतर्गत आते हैं? दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त तो सभी इसके राइट आंसर है, ठीक है। और तिलैया, मेथन और पंचेत, ठीक है, तिलैया, मेथन और पंचेत जो है बोकार नदी के अंतर्गत आते हैं, बराकर, ठीक है, बराकर नदी के अंतर्गत आते हैं। और कोनार जो बांध है वो सिर्फ कोनार नदी के अंतर्गत आता है, ठीक है, इसी नदी के नाम पर है। लेकिन तिलैया, मेथन और पंचेत जो है वो बराकर नदी के अंतर्गत आते हैं। ये झारखंड प्लस पश्चिम पश्चिम बंगाल के अंतर्गत आने वाली परियोजनाएं हैं, ठीक है। दामोदर घाटी परियोजना जो है झारखंड और पश्चिम बंगाल के अंतर्गत आती है। अगला जो क्वेश्चन है, तमिलनाडु में उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, इसका जो उद्योग जो है होजरी उद्योग, ठीक है, जो तमिलनाडु में है, होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध कौन सा क्षेत्र है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। ठीक है, तो होजरी उद्योग के लिए तमिलनाडु में होजरी उद्योग, ठीक है, यहाँ होजरी कर लेना दोस्तों, होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Coimbatore, B Tiru Tirupattur, C Salem और डी कांचीपुरम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि होजरी उद्योग के लिए कोयम्बटूर प्रसिद्ध है। ठीक है, कोयम्बटूर जो है होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है और होजरी के कुछ कारखाने सेलम में भी कार्य है। ठीक है, ये जो सेल है इस सेलम में भी कार्य है। ठीक है, इस सेलम में भी होजरी के रहते हैं, लेकिन अधिकतर कहाँ पर है? तमिलनाडु के कोयम्बटूर में होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है, कौन राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है? ठीक है, राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है। ए लाभ, बी किराया, सी जो है राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज और डी है मजदूरी और वेतन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज। राष्ट्रीय ऋण पर जो ब्याज मिलता है वो राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है। ठीक है, राष्ट्रीय ऋण पर जो ब्याज है उसको राष्ट्रीय आय के भाग में शामिल नहीं किया गया है। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रीय आय में जो शामिल है वो है आय गणना वर्ष में उत्पादित सेवाएं और वस्तुएं, जो सेवाएं और वस्तुएं उत्पादित की जाती है जिस वर्ष में, उस गणना के आधार पर राष्ट्रीय आय का रखी जाती है। ठीक है, लेकिन जो राष्ट्रीय ऋण है वो राष्ट्रीय ऋण पर जो ब्याज मिलता है वो राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है, भारत में प्रथम योग विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? Option A Bodh Gaya, option B Munger, option C Mumbai और ऑप्शन डी है इसका कोलकाता। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका option number C, option number C इसका राइट आंसर है, यानी कि मुंबई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नहीं दोस्तों, इसका जो भारत का जो प्रथम योग विश्वविद्यालय है वो मुंबई नहीं है, मुंगेर है। ठीक है, मुंबई नहीं मुंगेर है, ये एक जस्ट थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया होगा। भारत में प्रथम योग विश्वविद्यालय की स्थापना, ठीक है, कहाँ हुई थी? तो इसका राइट आंसर है जो है वो है मुंगेर। ठीक है, और किसके द्वारा की गई थी? पहले तो ये देखिए दोस्तों, मुंगेर पड़ता कहाँ है? मुंगेर जो है बिहार में पड़ता है। ठीक है, मुंगेर कहाँ पड़ता है? बिहार में पड़ता है। ठीक है, यहाँ पर आप इसको मत देखना, ऑप्शन नंबर सी नहीं है, ऑप्शन नंबर बी है। जो भारत में प्रथम योग विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी वो हुई थी मुंगेर में और ये है बिहार में स्थित है। ठीक है, और इसकी स्थापना जो की गई थी वो की गई थी स्वामी दयानंद सरस्वती। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा प्रथम योग विश्वविद्यालय की स्थापना मुंगेर के बिहार में की गई थी। ठीक है, बिहार के मुंगेर में की गई थी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना, गंगूबाई हंगल का नाम जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये 2018-19 में जो एग्जाम हुई, 17 में जो एग्जाम हुई, उसमें बहुत ही चर्चा में रहने वाला क्वेश्चन है। गंगूबाई हंगल का नाम जुड़ा जुड़ा हुआ है। ऑप्शन ए हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से, ऑप्शन बी हिंदुस्तानी नाटक से, ऑप्शन सी नौटंकी से और ऑप्शन डी है शास्त्रीय नृत्य से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। गंगूबाई हंगल का नाम जो जुड़ा हुआ है वो जुड़ा हुआ है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से और यह ख्याल की गायकी से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है। हिंदुस्तान शास्त्रीय संगीत के ख्याल के गायकी से जुड़ा हुआ है। ये जो है गायन जो है इनके किराना घराने से संबंधित है, ठीक है, किराना घराने से संबंधित है, लेकिन अभी इनकी मृत्यु हो चुकी है 21 जुलाई 2009 को, ठीक है, 21 जुलाई 2009 को इनकी मृत्यु हो गई थी। लेकिन ये अभी हाल ही में जो एग्जाम हुई 2018-19 में, उसमें ये चर्चा में रहने वाला क्वेश्चन है, गंगूबाई हंगल का नाम जुड़ा हुआ है, ठीक है। जो चर्चा में क्वेश्चन रहते वही मैं अधिकतर करवा रहा हूँ दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है, भारत रत्न सम्मान प्राप्त करने वाला एकमात्र पाकिस्तानी कौन है, ठीक है। तो option A Benazir Bhutto, option B Abdul Ghaffar Khan और ऑप्शन सी जुल्फिकर जुल्फिकार अली भुट्टो और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर आपको भी पता होगा, थोड़ा बहुत भी अगर जो पढ़ा हो तो। भारत रत्न पर सम्मान प्राप्त करने वाले एकमात्र पाकिस्तान कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फर खान, अब्दुल गफ्फर खान, अब्दुल गफ्फर खान फॉर खान, ठीक है, अब्दुल गफ्फर गफ्फर खान है, ठीक है, खान फॉर नहीं है, गफ्फर खान है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इन्हें और भी किसी नाम से जाना जाता है, अगर जो वो ऑप्शन में दे दिया तो फिर अब्दुल गफ्फर खान की जगह तो उसका अन्य जो नाम है उनका सीमांत गांधी बोला जाता है, ठीक है। अब्दुल गफ्फर खान को अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है? सीमांत गांधी, ठीक है, जिन्हें इन्हें उन्नीस सौ सत्तासी में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और ये भारत रत्न पुरस्कार पाने वाले एकमात्र पाकिस्तानी हैं, ठीक है, एकमात्र पाकिस्तानी हैं जिन्हें 1987 में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है इस क्लास का, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में 25 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए एड्स दिवस, ऑप्शन बी सुशासन दिवस, ऑप्शन सी बाल दिवस, ऑप्शन डी है संगीत दिवस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है सुशासन दिवस, ठीक है। भारत में 25 दिसंबर को सुशासन, राष्ट्रीय सुशासन है, ठीक है दोस्तों, राष्ट्रीय सुशासन दिवस मनाया जाता है, घोषित किया गया था, ठीक है। 25 दिसंबर को मनाए जाने की घोषणा की, मतलब 25 दिसंबर को ही मनाया जाता है। और ये क्यों मनाया जाता है दोस्तों? क्योंकि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन भी जो आता है वो 25 दिसंबर को आता है और उन्हीं के लिए ये सुशासन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय सुशासन दिवस कब से मनाए जाने की घोषणा की गई है? ये हुई थी दोस्तों 2014 से, ठीक है। जो राष्ट्रीय सुशासन दिवस है ये 2014 से मनाया जाता है अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद में, ठीक है। और ये 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी मिलती है।
अगला जो क्वेश्चन है इस क्लास का वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, हर एक क्वेश्चन टॉप फिफ्टी है। सिलेंडर में भरी हवा को अचानक पिस्टल से दबाया जाता है तो कुछ देर बाद क्या होता है, ठीक है, उसके बाद बताना है। ऑप्शन ए, दबाव जो उसमें पहले था वही समान रहेगा, दबाव समाप्त हो जाता है। सी है दबाव घट जाता है, और डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिलेंडर में भरी हवा को अचानक पिस्टल से दबाया जाता है तो कुछ देर बाद दबाव जो है उसका जो दाब है वो दबाव समाप्त हो जाता है, ठीक है। जो सिलेंडर में भरी हवा है जो है वो उसका दाब कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिकी में एच टी एम एल से क्या तात्पर्य है, ठीक है। आप सभी को इसका राइट आंसर भी पता होगा। इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए फटाफट वीडियो को रोक के। ए है human text markup language, option B है high text markup language, option C है हाइब्रिड टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, और ऑप्शन डी है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इस, इसका जो राइट आंसर है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूचना प्रौद्योगिकी में एच टी एम एल का एच टी एम एल से जो तात्पर्य बनता है, एच टी एम एल ये क्वेश्चन बहुत सी बार पूछा हुआ है क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, क्योंकि कंप्यूटर से भी क्वेश्चन एग्जामों में पूछे जाते हैं, उसी हिसाब से मैंने यहाँ पर भी पूछे हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर के कुंजी पटल पर स्थित कुंजी है, ठीक है, लेकिन किंतु परंपरागत टाइपराइटर में उपलब्ध नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अभी जो उपस्थित कंप्यूटर है, अभी जो नए कंप्यूटर है उनमें एंटर की सुविधा दी गई है, लेकिन जो परंपरागत टाइपराइटर है उनमें एंटर की सुविधा नहीं दी गई है, ठीक है। यही इस क्वेश्चन में पूछने का है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर के कुंजी पटल पर स्थित कुंजी है किंतु परंपरागत टाइपराइटर में उपलब्ध नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एंटर। एंटर का जो है, एंटर जो रहता है उसमें वो अभी के कंप्यूटर में प्रेजेंट है, लेकिन जो पुराने टाइपराइटर है उनमें उपलब्ध नहीं है। यही क्वेश्चन में पूछने का मीन है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है, डायनामाइट बनाने में किस द्रव का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए नाइट्रोग्लिसरीन, ये क्वेश्चन हो गया है दोस्तों। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि नाइट्रोग्लिसरीन। अभी मैंने आपको बता दिया इस, इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन के बारे में। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है, ठीक है। Option A protein, option B electron, option C neutron और ऑप्शन डी है पॉजिट्रॉन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाभिकीय जो विखंडन है उसमें ट्रिगर का कार्य करता है अपना neutron, option number C, option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर है उसका कार्य करता है न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बनना है अपना, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री थर्टीन। किसी सरल लोलक की लंबाई का चालीस चौवालीस परसेंट मतलब यानी कि फोर्टी फोर परसेंट बढ़ा दिया जाता है, ठीक है, तो उसके आवर्तकाल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, ये वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, तो उसके आवर्तकाल में कितने प्रतिशत की वो वृद्धि होगी यदि लंबाई में चौवालीस परसेंट की वृद्धि कर दी जाए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दस परसेंट, ऑप्शन बी बीस परसेंट, ऑप्शन सी जो है चालीस परसेंट और ऑप्शन डी है इसका चौवालीस परसेंट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर है, यानी कि बीस परसेंट। अब होता क्या है दोस्तों, किसी भी सरल लोलक की लंबाई में यदि चौवालीस परसेंट बढ़ा दिया जाए, ठीक है, चौवालीस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो उसके आवर्तकाल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी? चौवालीस परसेंट की जगह अगर जो कुछ और आ गया दोस्तों तो यानी कि बीस परसेंट बढ़ा दिया जाए, चालीस परसेंट बढ़ा दिया जाए, अस्सी परसेंट बढ़ा दिया जाए, नब्बे परसेंट बढ़ा दिया जाए, तो इसका मैं एक आपको सूत्र बताता हूँ, ठीक है। किसी भी सरल लोलक की लंबाई की जो ज्ञात करना हो तो उसका टाइम टेकन टाइम देखिए, ठीक है, टी बटे टी, ठीक है, एक मिनट इसका मैं आपको बताता हूँ, एल बटे एल, ये है आपका अंडर रूट में, ठीक है। ये यहाँ पर ध्यान रखना दोस्तों, होता क्या है यहीं पर समझने की बात है, ठीक है। जो एल बटे एल है, अब इसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है वो देखना आपको, ठीक है। इसमें कितने प्रतिशत की वृद्धि की जा रही है, एल जो है लंबाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, ठीक है, पहले कितना था अभी कितना हुआ, वन प्लस कितना हुआ, इसमें चौवालीस परसेंट की वृद्धि हुई है, ठीक है, चौवालीस परसेंट की वृद्धि हुई है, प्रतिशत के लिए हमें हंड्रेड लगाना पड़ता है, ठीक है। जब प्रतिशत यहाँ से हटेगा तो कितना आएगा, हंड्रेड आएगा, ठीक है। ये टोटल जब इसको सॉल्यूशन करेंगे तो ऊपर हो जाएगा एक सौ चौवालीस। ये मैं आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। अगली जो वीडियो आई है जो फिजिक्स के जितने भी क्वेश्चन ये ऐसे बनते हैं उन सबको मैं एक जगह करवाऊंगा, ठीक है। ये अभी आप नॉर्मल एक तरीके से समझिएगा, ठीक है। तो ये ऊपर एक सौ चौवालीस हो जाएगा, नीचे हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। और एल से एल, यहाँ पर भी एक एल आता है, उस एल से ये एल कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब जो यहाँ से बचता है, ऊपर से बचता है बारह, बारह क्योंकि एक सौ चौवालीस जो है ये किसका स्क्वायर है, एक सौ चौवालीस जो है ये एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस किसका स्क्वायर होता है, बारह का। तो ऊपर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बारह, और जो सौ है जब इसे अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो नीचे दस, और जो जीरो है इस जीरो को हम यहाँ से हटाकर लिख सकते हैं वन पॉइंट टू, ठीक है, वन पॉइंट टू लिख सकते हैं, क्योंकि जब जीरो नीचे से हटेगा ऊपर आकर वन पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है। और जब इसमें जब प्रतिशत निकलता है तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जीरो पॉइंट टू अपने पास वन पॉइंट टू रखा हुआ है और वन अपने पास शुरुआत में था, ठीक है। कब? जब अपनों ने शुरू में लिया था टी प्लस टी जब लिखा था तब अपनों ने एक जोड़ कर चौवालीस फोर्टी फोर बटे हंड्रेड लिखा था, ठीक है। तो वहीं पर इस एक को घटाकर अपने पास बचता है जीरो पॉइंट टू, और जो जीरो पॉइंट टू है वहाँ पर एक की वैल्यू कितनी थी? हंड्रेड, ठीक है। एक की वैल्यू कितनी रखी थी? हंड्रेड। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट टू से इसका इंटू करेंगे तो ये आएगा आपका बीस परसेंट, ठीक है। कितना आएगा? बीस परसेंट। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। नहीं समझ में आया हो तो एक बार और वीडियो को घुमाना और फिर देखना, बिल्कुल आएगा समझ में। अगला क्वेश्चन है, श्वसन है। ऑप्शन ए अपचयन कैटाबॉलिक प्रक्रिया, ऑप्शन बी उपचयन एनाबॉलिक प्रक्रिया, और ऑप्शन सी है ए प्लस बी दोनों, और ऑप्शन डी है इसका इनमें से कोई नहीं। तो अपचयन क्या है दोस्तों? या तो कैटाबॉलिक अपचयन या कैटाबॉलिक, उपचयन या एनाबॉलिक, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो आपको बताना है। तो श्वसन क्या है? श्वसन जो है वो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अपचयन कैटाबॉलिक इसका राइट आंसर है, ठीक है दोस्तों। क्या है? अपचयन एटाबॉलिक, यानी कि अपचयन और एटाबॉलिक एक ही बात है। अपचय कैटाबॉलिक प्रक्रिया श्वसन कहलाती है, ठीक है। अपचयन जो है श्वसन यानी कि रिस्पिरेशन, रिस्पिरेशन यानी रिस्पिरेशन जो है ये वो कैटाबॉलिक प्रक्रिया कहलाती है। श्वसन जैविक कोशिकाओं द्वारा शरीर के सामान्य ताप पर अनेक जो चरण होते हैं, ठीक है, अनेक जो कार्य किए जाते हैं वो शरीर के सामान्य ताप पर होते हैं और उन चरणों में बहुत ही कठिन कठिन प्रक्रिया होती है, ठीक है, बहुत जटिल प्रक्रिया होती है, जिसके अंतर्गत कार्बनिक पदार्थ जो रहते हैं वो ऑक्सीकरण द्वारा अपघटन होते हैं, ठीक है, और धीरे धीरे क्या होता है उनका ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। जो श्वसन के लिए अपने श्वसन करते हैं उनका धीरे धीरे ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है, तो उसे ही क्या बोला जाता है, कैटाबॉलिक प्रक्रिया बोली जाती है, ठीक है। यानी कि रिस्पिरेशन क्या है तो वो एक कैटाबॉलिक प्रक्रिया है, ठीक है। क्या है? कैटाबॉलिक प्रक्रिया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना, नेत्र लेंस की फोकस दूरी को एडजस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र की सहायता करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A cornea, option B conjunctiva, option C cilia, cilia पिंड और ऑप्शन डी है आइरिस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Option number C इसका राइट आंसर है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी को एडजस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नेत्र में सहायता करता है, ठीक है। ये जो नेत्र के अंग है, ये नेत्र कौन सा नेत्र अंग सहायता करता है, ये क्वेश्चन में पूछा हुआ है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि सिलिया पिंड। सिलिया पिंड इसका राइट आंसर है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी को एडजस्ट करने के लिए सिलिया पिंड जो है वो नेत्र की सहायता करता है, ठीक है। सिलिया पिंड जो है वो नेत्र की सहायता करता है। नेत्र जो है मानव शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है, ये तो आपको भी पता है, ठीक है। और इसी की सहायता से हम वस्तुओं को देख सकते हैं, और जो नेत्र लेंस, जो अपना लेंस है वो कैसा कार्य करता है दोस्तों, एग्जामों में पूछा हुआ है, वो एक कैमरे की भांति भी कार्य करता है, ठीक है, कैमरे की भांति कार्य करता है अपना लेंस, अपने नेत्र लेंस। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में मिस्टेक है, इसको अभी हम नहीं करेंगे, ठीक है, क्वेश्चन में मिस्टेक है कुछ को नियंत्रित करता है इसका। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व है, कौन सा ना तो तत्व है और ना ही यौगिक है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए वायु, ऑप्शन बी जल, ऑप्शन सी पारा और ऑप्शन डी है सोडियम क्लोराइड, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों इसका, निम्नलिखित में से कौन सा न तो तत्व है और न ही यौगिक है। इसका जो राइट आंसर बन रहा है दोस्तों वो बन रहा है आपका ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि वायु इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से न तो तत्व और न ही यौगिक है, तो वायु है क्या फिर? वायु न तो तत्व है और न ही यौगिक है। वायु क्या है? वायु का एक क्वेश्चन भी बनता है कि वायु क्या है, ठीक है। तो वायु क्या है दोस्तों? वायु एक मिश्रण है, इसलिए ये न तो तत्व है और न ही यौगिक है, तो ये है एक मिश्रण, ठीक है। वायु के अवयवी गैसों में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प प्रमुख इसके तत्व है, इसलिए इन सभी का इसमें क्या है, मिश्रण है। क्या क्या मिश्रण है? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड और साथ ही साथ जलवाष्प का इसमें मिश्रण रहता है, इसलिए वायु न तो तत्व है और ना ही यौगिक है। वायु क्या है? एक मिश्रण है, ठीक है। क्वेश्चन पूछे हुए हैं कि वायु क्या है, तो ये एक मिश्रण रहता है। एकाधिकार का अर्थ है, ठीक है, एकल विक्रेता, सॉरी दोस्तों, ऑप्शन ए है एकल क्रेता, ऑप्शन बी है अनेक विक्रेता, ऑप्शन सी है एकल विक्रेता और ऑप्शन डी है इसका अनेक क्रेता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? क्वेश्चन को आराम से पढ़िए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों एकाधिकार का अर्थ है एकल विक्रेता, एकल विक्रेता इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो रहा आपका, सी राइट आंसर हो जाएगा। एकल विक्रेता होता क्या है दोस्तों वो भी देख लेना आप। एकाधिकार का अर्थ जो होता है एकल विक्रेता से होता है, ठीक है। जब किसी बाजार में या किसी भी मार्केट में जैसे कि उसमें सिर्फ एक बेचने वाला हो तथा कई खरीदने वाले होते हैं, वहां पर चलता है एकल विक्रेता, ठीक है। इसमें बेचने वाले को ही फायदा होता है क्योंकि वो एक बेचने वाला है और कई खरीदने वाले रहते हैं। विक्रेता अपनी मनमानी से उसे यानी अपनी सामान अधिक कीमत पर बेच सकता है, अपनी मनमानी लगाता है। यहाँ पर एकाधिकार का अर्थ में एकल विक्रेता पर जो रहता है उसमें क्या क्या करता है, एक तो उसको ही फायदा रहता है किसमें, इसमें बेचने वाले को फायदा सर्वाधिक रहता है। दूसरी बात, मार्केट में ये एक बेचने वाला रहता है और कई खरीदने वाले रहते हैं, तो ये अपनी मनमानी कीमत लगाकर उसको बाजार में बेचता है, ठीक है। ये दो तीन ऐसे फैक्ट है इसके, इसलिए एकाधिकार का अर्थ क्या होता है? एकल विक्रेता, और एकल विक्रेता के बारे में मैंने आपको बता दिया गया। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना, एक ही समय में गरजती धारा अनुभव करने वाली जगहों को जोड़ने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? Option A isohyet, option B isobront, option C है आइसोक्रॉन और ऑप्शन डी है आइसोफिन। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक ही समय में गरजती धारा अनुभव करने वाली जगहों को जोड़ने वाली रेखाओं को क्या कहा जाता है? आइसोब्रोंट बोला जाता है। ठीक है, क्या बोला जाता है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आइसोब्रोंट। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आइसोब्रोंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक ही समय में गरजती धारा अनुभव करने वाली जगहों को जोड़ने वाली रेखाओं को या तो आइसोब्रोंट बोला जाता है या फिर एक नॉर्मल जो अपने जैसे कि समदाब और आइसोबार ये बोला जाता है। ठीक है, तो इसमें आइसोब्रांट है तो उसी प्रकार समझंझा रेखा भी बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है? समझंझा रेखा। ठीक है, समझंझा रेखा बोला जाता है। ठीक है, या फिर बोला जाता है इसको, इन दोनों में से ऑप्शन में कुछ एक रहेगा, या तो आइसोब्रोंट रहेगा या फिर समझंझा रेखा। ठीक है, अभी हमने कौन कौन सी रेखाएं पढ़ी? एक पढ़ी थी समदाब रेखा है। समदाब रेखा में क्या होता है? समान वायुदाब वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा को समदाब रेखा ही बोला जाता है। ठीक है, और एक और अभी इससे पहले पढ़ी थी आइसोफेयर जो समोच्च रेखा है, उसमें क्या होता है? समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाने वाली, समान ऊंचाई वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाओं को क्या कहता है? आइसोफेयर कहते हैं। ठीक है, यह अभी तीन हमने पढ़ी है। ठीक है, तो इन तीनों के बारे में आपको ध्यान रखना है, एक जगह नोट कर लेना इनको। नेक्स्ट जो है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन है? इनमें से जो ऑप्शन है इनमें से अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन है? ए विषुवत रेखा, बी जीरो डिग्री देशांतर, सी नब्बे डिग्री पूर्वी देशांतर और डी है 180 डिग्री पूर्वी देशांतर। तो इसकी राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी 180 डिग्री पूर्वी देशांतर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, ठीक है, इसे क्या बोला जाता है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो रहती है उसे इंटरनेशनल डेट लाइन भी बोला जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 180 पूर्वी देशांतर हो जाएगा। ठीक है, 180 देशांतर का इसका जो है ये कब और कहाँ पड़ती है? ठीक है दोस्तों, तो 180 देशांतर जो है वो है अठारह सौ चौरासी में इसका नाम रखा गया था अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। अठारह सौ चौरासी की घटना है। में जो वाशिंगटन है, वाशिंगटन जो अमेरिका का वाशिंगटन है, उनकी वाशिंगटन सभा में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को माना जाता है। ठीक है, माना गया है। 180 डिग्री पूर्वी देशांतर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा मानी गई है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है अपना, अगला जो क्वेश्चन है, वराहमिहिर थे एक महान, ऑप्शन ए कवि, ऑप्शन बी दार्शनिक, ऑप्शन सी ज्योतिषी, ऑप्शन सी खगोलविद और ऑप्शन डी है ज्योतिषी। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वराहमिहिर क्या थे? वराहमिहिर एक खगोलविद थे। ठीक है, क्या थे वराहमिहिर? वराहमिहिर एक खगोलविद थे। ठीक है, वराहमिहिर किसके इसमें थे दोस्तों? वराहमिहिर जो थे एक खगोलविद थे और खगोल शास्त्र पर उनके प्रसिद्ध ग्रंथ भी एक पूछी जाती है। इनकी जो प्रसिद्ध ग्रंथ थी वो थी एक तो व्रत संहिता, ठीक है, एक थी बृहत संहिता, बृहत संहिता, ठीक है, और एक थी दोस्तों इसकी एक बहुत ही एग्जामों में पूछी गई पंच सिद्धांतिका, ठीक है, पंच सिद्धांतिका किसकी थी? खगोलविद जो थे वराहमिहिर उनकी थी। ठीक है, तो इनकी और भी पुस्तकें हैं जो हम नेक्स्ट क्लास में हम बताएंगे। ठीक है, अभी इन दोनों के बारे में देखना, वृंत संहिता और पंच सिद्धांतिका वराहमिहिर की एक खगोलविद थे और इन दो फैक्ट के बारे में भी आप ध्यान रखना। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल का नाम किस युद्ध से संबंधित है? जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल है उनका नाम किस युद्ध से जुड़ा हुआ है? ऑप्शन ए प्रथम विश्व युद्ध, ऑप्शन बी द्वितीय विश्व युद्ध, ऑप्शन सी क्रीमियन युद्ध और ऑप्शन डी है लाइपजिग का युद्ध। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि क्रीमियन युद्ध। फ्लोरेंस नाइटिंगेल कहाँ के थे दोस्तों? ये थे इटली के। ठीक है, और क्रीमियन युद्ध से इनका संबंध है। ठीक है, क्रीमियन युद्ध से इनका संबंध है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल, क्रीमियन युद्ध कब हुआ था दोस्तों? क्रीमियन युद्ध लगभग 1854, ठीक है, हाँ, 1854 में ही हुआ था। ठीक है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो नाम है वो है क्रीमियन युद्ध से जुड़ा हुआ है और क्रीमियन युद्ध हुआ था अठारह सौ चौपन में। इन्हें फ्लोरेंस नाइटिंगेल को अन्य नाम भी जाना जाता है और करंट में भी मैंने बताया था इसका, इन्हें लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। ठीक है, लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। और जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल है यह अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस के विकास से भी अपना अभूतपूर्व योगदान दिया था इन्होंने। जब रेड क्रॉस आया था, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस, उसमें भी फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने अपना योग अपना योगदान दिया था। और फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो संबंध है वो क्रीमियन युद्ध से। ठीक है, इनके बारे में क्या क्या फैक्ट है? फर्स्ट है फ्लोरेंस नाइटिंगेल का संबंध किससे है? तो क्रीमियन युद्ध से। कब हुआ था क्रीमियन युद्ध? अठारह सौ चौपन में। फ्लोरेंस नाइटिंगेल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो लेडी विद द लैंप, ठीक है, लेडी विद द लैंप. और ये एक रेड क्रॉस में भी अपना योगदान दे चुकी है। ठीक है, और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, अंतरिम रूप से पारित संविधान पर संविधान सभा के कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे? इसका राइट आंसर क्या होगा? आप सभी को इसका राइट आंसर पता है।
क्या है दोस्तों इसका राइट आंसर? कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए फटाफट। अंतरिम रूप से पारित संविधान पर संविधान सभा के कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किए? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ठीक है, आप कमेंट करिए ना करिए, ठीक है, पर कमेंट करना चाहिए जैसा भी आपका राइट आंसर हो, क्योंकि उससे याद रहता है अपने को। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि दो सौ चौरासी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रारूप समिति द्वारा संविधान पर जो हस्ताक्षर किए गए थे वो प्रारूप समिति का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहा इसमें। प्रारूप समिति ने 21 फरवरी 1948 की घटना है, ठीक है, कब की घटना है? 21 फरवरी 1948, 1948। 1948 में संविधान सभा में संविधान का प्रारूप प्रस्तुत किया था, ठीक है, जिसमें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को उपस्थित दो सौ चौरासी सदस्य एवं अध्यक्ष ने भारतीय संविधान सभा जो हुई थी उसमें हस्ताक्षर पारित हुआ था, ठीक है, पारित हो गया था इसमें, और दो सौ चौरासी लोगों ने इस पर हस्ताक्षर भी किए थे, ठीक है। तो जब पारित कब हुआ था दोस्तों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को दो सौ चौरासी सदस्य एवं अध्यक्ष ने हस्ताक्षर किए थे और भारतीय संविधान पारित हो गया था, ठीक है, भारतीय संविधान पारित हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बनना है अपना, जब भी कमेंट करना हो तो दोस्तों कमेंट कर दिया करना, क्योंकि इससे ये फैक्ट जो रहता है ये आपको याद रह जाता है। अगला जो क्वेश्चन बन रहा है, दिल्ली चलो नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो नारा किसने दिया था? Option A Bhagat Singh, option B Jawaharlal Nehru, option C Subhash Chandra Bose, option D Mahatma Gandhi. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सुभाष चंद्र बोस इसका राइट आंसर है। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी द्वारा दिया गया था। और सुभाष चंद्र बोस का एक और नारा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है, ये भी नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। इन दो नारा के बारे में आपने ध्यान रखना, दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बयालीस, सॉरी दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था? ठीक है, दिया गया था, दिया गया है नहीं। ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ऑप्शन बी अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर और ऑप्शन सी है अनुच्छेद तीन सौ सत्तर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जो है संविधान सभा द्वारा अनुच्छेद के अंतर्गत, ठीक है, कौन से 370 के अनुच्छेद जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था और ये 31 अक्टूबर 2019 को वापस कर लिया गया, ठीक है। 31 अक्टूबर की घटना है जब अनुच्छेद 370 को नहीं, सॉरी दोस्तों डेट अभी कोई फिक्स मेरे को भी ध्यान नहीं है। तो अनुच्छेद 370 जो है उसको संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया है? तो अनुच्छेद 370 के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। 31 अक्टूबर का आप ध्यान मत रखना, नेक्स्ट क्लास में उसको बता दूंगा। ब्रिटिश संसद के लिए चुनाव जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका जो ऑप्शन ए है S N Banerjee, option B है जी के गोखले, ऑप्शन सी है दादा भाई नौरोजी और ऑप्शन डी है फिरोज शाह मेहता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले, चुनाव जीतने वाले प्रथम जो भारतीय थे उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दादा भाई नौरोजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्रिटिश संसद के लिए चुनाव जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन थे दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसके जो दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है, दादा भाई नौरोजी प्रथम भारतीय थे। Great old man of India, grand old man of India के नाम से जाना जाने वाले व्यक्ति थे दादा भाई नौरोजी, ठीक है, जिन्होंने वर्ष अठारह सौ बानवे में लिबरल पार्टी के टिकट पर, ठीक है, चुनाव जीतकर ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे। कौन सी पार्टी थी इनकी दादा भाई नौरोजी की? लिबरल, ठीक है, कौन सी? लिबरल पार्टी। उसी के पार्टी के तहत अठारह सौ बानवे में इन्होंने टिकट खरीदा था और ब्रिटिश संसद में चुनाव जीतकर वहाँ पर अपनी सीट ली थी, ठीक है, ब्रिटिश संसद के सदस्य बने थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दादा भाई नौरोजी ने 1892 में, 1892 की घटना है, ठीक है। और पार्टी का नाम कौन सा था? लिबरल, लिबरल पार्टी थी इनकी, दादा भाई नौरोजी की। किस योजना का सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान कहा जाता है? किस योजना को सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान कहा गया है? ऑप्शन ए पहला डीबीटीएल योजना, और ऑप्शन बी है प्रधानमंत्री जनधन योजना, ऑप्शन सी है सुकन्या योजना, और ऑप्शन डी जो है दीनदयाल उपाध्याय दीनदयाल अंत्योदय योजना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रधानमंत्री जनधन योजना इसका राइट आंसर है, ठीक है। प्रधानमंत्री जनधन योजना जो है सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान योजना है, ठीक है। क्या है? सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान योजना है। कौन सा? प्रधानमंत्री जनधन योजना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? वो की गई थी 28 अगस्त, ठीक है, 28 अगस्त 2014 को शुरुआत की गई थी।
28 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री नरेंद्र जी द्वारा PMJDY, ठीक है, प्रधानमंत्री जन धन योजना शुरू की गई थी, ठीक है। देश में व्यापक वित्तीय और भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए इस उद्देश्य से प्रधानमंत्री जनधन योजना को चालू किया गया था। इस योजना में क्या था दोस्तों, देश के सभी परिवारों को बैंक खाते से जोड़ना था, ठीक है। अधिकतर सिटी लोगों का तो था ही था, नॉर्मल गाँव में भी था, लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे रहते हैं जहाँ पर जनधन योजना, जहाँ पर खाते नहीं खोले गए थे, ठीक है। तो इस योजना का जो देश के सभी परिवारों को बैंक खाते खोलने का रखा गया था, ठीक है, प्रधानमंत्री जनधन योजना का। और इस योजना में अब तक दुनिया का सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान रहा है। ये जो अभियान रहा था प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये दुनिया का सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान रहा था, ठीक है। और इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक खाताधारक को 1 लाख रुपए की दुर्घटना बीमा रुपए डेबिट कार्ड दिया जाता है, ठीक है। इस जो योजना है उसमें क्या था दोस्तों, 1 लाख रुपए की दुर्घटना बीमा थी जो इस योजना में दिया जाता था। और इसकी शुरुआत का ध्यान रखना 28 अगस्त 2014 को था, ठीक है। और यह सबसे बड़ा बैंकिंग अभियान है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? Option A Pandit Jawaharlal Nehru, option B Mahatma Gandhi, option C Swami Vivekananda और ऑप्शन डी है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसके द्वारा लिखी गई है? तो वो लिखी गई है पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? इसका option number A Lucknow, option number B Agra, option C Patna और ऑप्शन डी है अमृतसर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लखनऊ। बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है। यदि किसी तार की लंबाई खींचकर यदि दो गुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध क्या होगा? ऑप्शन ए अपरिवर्तित रहेगा, ऑप्शन बी दो गुना हो जाता है, ऑप्शन सी आधा हो जाएगा और ऑप्शन डी है चार गुना हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या होगा? यदि किसी तार की लंबाई को खींचकर यदि दो गुना कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चार गुना हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कितना गुना हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। यदि किसी तार की लंबाई खींचकर यदि दो गुनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन बन रहा है, सूर्य के रेडिएंट ऊर्जा किससे उत्पन्न की जाती है? ठीक है, ऑप्शन ए नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन, ऑप्शन सी कॉम्बस्चन और ऑप्शन डी है कॉस्मिक रेडिएशन द्वारा। तो सूर्य के रेडिएंट ऊर्जा किससे उत्पन्न की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा नाभिकीय संलयन द्वारा, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवाज़ की तीव्रता की इकाई क्या है? ठीक है, यानी कि ध्वनि की तीव्रता की इकाई क्या है? Option A phon, option B sone, option C decibel और ऑप्शन डी है इसका मेल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि आवाज़ की तीव्रता की इकाई क्या है? डेसिबल। ठीक है दोस्तों, आवाज़ की इकाई क्या है? आवाज़ की तीव्रता की इकाई डेसिबल है, यानी कि ध्वनि की तीव्रता। ध्वनि तरंग कौन सी तरंगें होती है? ठीक है, ऑप्शन ए अनुप्रस्थ, ऑप्शन बी यांत्रिक, ऑप्शन सी अनुदैर्ध्य और ऑप्शन डी है श्रव्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि तरंग कौन सी तरंगे है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंगे। ठीक है, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ध्वनि तरंग कौन सी तरंगे होती है? तो अनुदैर्ध्य तरंगे होती है। ठीक है, और अनुप्रस्थ जो सूर्य की तरंगे होती है, सूर्य की किरण जो होती है वो अनुप्रस्थ किरण होती है। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि अनुदैर्ध्य। ठीक है, वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब और प्रेस द बेल आइकन दबाना ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।